सो, आज हम बात करने वाले हैं Instagram Reels Monetization Policy के बारे में। दोस्तों इंस्टाग्राम ने रिसेंटली बहुत बड़ा अनाउंसमेंट कर दिया है, जहां पर इंस्टाग्राम ने ये बोला है कि INSTAGRAM Reels भी मोनेटाइज होंगे और इंस्टाग्राम क्रिएटर्स जो हैं वो भी अपने रील्स को क्रिएट करके पैसे जनरेट कर सकते हैं। दोस्तों ये अपडेट पहले यूट्यूब पर था, यूट्यूब क्रिएटर अपनी वीडियो को अपलोड करते थे और उनकी वीडियो में स्टार्टिंग में या फिर बीच में ऐड आता था और उस ऐड से यूट्यूब क्रिएटर्स अपनी इनकम को जनरेट करते थे। बट दोस्तों same policy same update Instagram ने अपने प्लेटफॉर्म पर लॉन्च कर दिया है और अब इंस्टाग्राम क्रिएटर्स भी अपने रील्स को क्रिएट करके अपने रील्स पर मोनेटाइजेशन पॉलिसी को अप्लाई कर सकते हैं और उससे पैसे भी जनरेट कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट प्रोसेस बताने वाला हूं कि इंस्टाग्राम अकाउंट को मोनेटाइज करवाने के लिए किस किस क्राइटेरिया को कंप्लीट करना पड़ेगा और कितने व्यूज पर कितना डॉलर मिलेगा। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, तो वीडियो को एक भी स्टेप स्किप नहीं करना। और अगर आप ऐसे ही सोशल मीडिया से रिलेटेड टिप्स एंड ट्रिक की वीडियो देखना चाहते हैं तो इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर देना और साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर देना। तो अब बढ़ते हैं अपने टॉपिक की तरफ। अब दोस्तों सबसे पहले मैं आपको ये दिखा देता हूं कि आपका इंस्टाग्राम अकाउंट मोनेटाइज होने के लिए एलिजिबल है या फिर नहीं। तो इसके लिए आपको अपने फ़ोन में इंस्टाग्राम एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। Then open करने के बाद यहाँ पर नीचे की साइड में आपके अकाउंट का लोगो दिखाई दे रहा है। सिंपल से आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर सबसे ऊपर की तरफ में आपके सामने थ्री डॉट का ऑप्शन दिखाई देता है। सिंपल से आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने सेटिंग का ऑप्शन दिखाई देता है। सिंपल से आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने क्रिएटर का ऑप्शन दिखाई देता है। सिंपल से आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सबसे नीचे की तरफ आपके सामने एक ऑप्शन दिखाई देता है मोनेटाइजेशन स्टेटस का। सिंपल से आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपका अकाउंट मोनेटाइजेशन के लिए एलिजिबल है या फिर नहीं आपके सामने दिखाई देने लगेगा। दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारा जो अकाउंट है वो एलिजिबल है, क्योंकि यहाँ पर लिखा हुआ है you are eligible for monetization, मतलब हम मोनेटाइजेशन के लिए एलिजिबल हैं। और उसके नीचे यहाँ पर आपके सामने दिखाई दे रहा होगा रिव्यू पार्टनर मोनेटाइजेशन पॉलिसीज। अगर आप इसका पॉलिसीज पढ़ना चाहते हैं तो यहाँ पर आप क्लिक करके पढ़ सकते हैं। और उसके नीचे रिव्यू कम्युनिटी गाइडलाइन स्ट्राइक, मतलब ये भी बहुत सारी चीज़ें इसके अंदर हैं, इसको आप पढ़ सकते हैं, जिससे कि आपको ये पता चल जाए कि आपको INSTAGRAM Reels किस तरीके से क्रिएट करना है और किस तरीके से नहीं क्रिएट करना है। अब दोस्तों आपको ये तो पता चल गया होगा कि आपको अपने अकाउंट को किस तरीके से चेक करना है ताकि आपको ये पता चल जाए कि आपका अकाउंट मोनेटाइजेशन के लिए एलिजिबल है या फिर नहीं।
एंड अब बात कर लेते हैं कि कितने फॉलोवर्स पर आपका अकाउंट मोनेटाइज होगा या फिर नहीं। दोस्तों मैं आपको बता देता हूं कि मैंने बहुत सारे अकाउंट्स चेक किया है, देन इसके बाद में मुझे ये रियलाइज हुआ है कि बहुत सारे अकाउंट्स पर वन के फॉलोवर्स हैं, उनका अकाउंट मोनेटाइज हो गया है। और बहुत सारे ऐसे भी चैनल हैं जिनके वन के फॉलोवर्स से कम हैं, फिर भी उनका चैनल मोनेटाइज हो गया है। दोस्तों यहाँ पर आप प्रूफ देख सकते हैं कि हमारे अकाउंट पर मात्र 23 या फिर 24 फॉलोवर्स हैं, बट फिर भी हमारा अकाउंट मोनेटाइजेशन के लिए एलिजिबल हो गया है। तो ऐसे बहुत सारे अकाउंट्स हैं जिनके वन के फॉलोवर्स हैं उनके भी हो गए हैं, और जिनके वन के से कम हैं उनके भी हो गए हैं। तो आपका हुआ है या फिर नहीं, नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। एंड अब बात कर लेते हैं कि आपको कितने व्यूज पर कितने डॉलर मिलेंगे। तो दोस्तों मैं आपको बता देता हूं कि इंस्टाग्राम ने अभी इसको क्लियर नहीं किया है कि कितने व्यूज पर आपको कितने डॉलर मिलेंगे, बट हाँ एग्जैक्टली मैं आपको नहीं बता सकता हूं, बट हाँ अपने आइडिया के अनुसार मैं आपको बता देता हूं कि चार से पाँच हज़ार व्यूज पर आपको एक डॉलर मिलेगा, क्योंकि यहाँ इंस्टाग्राम पर 40 सेकेंड, 50 सेकेंड या फिर 60 सेकेंड की वीडियो होती हैं, और जब छोटी वीडियो होती है तो वहाँ पर एड्स भी कम आते हैं और कम बजट के आते हैं। तो मेरे हिसाब से यहाँ पर चार से पाँच हज़ार व्यूज पर आपको एक डॉलर मिलेगा। और यहाँ पर इंस्टाग्राम ने अभी इसको क्लियर नहीं किया है, बट मे भी हो सकता है कि आगे चलकर क्लियर कर दे। और मैं आपको एक चीज़ बता देता हूं कि इंस्टाग्राम पर अभी बहुत सारे अपडेट्स आने वाले हैं, क्योंकि जब मोनेटाइजेशन पॉलिसी को लॉन्च किया जाएगा तो बहुत सारी पॉलिसीज को, बहुत सारे रूल्स को क्रिएट किया जाएगा, देन इसके बाद में मोनेटाइजेशन के लिए अप्लाई होगा। तो आपको आगे भी अपडेट रहना है तो इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर देना, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई होगी तो इसको लाइक कर देना, और ये वीडियो कैसी लगी और अगली किस टॉपिक पर चाहिए तो उस पर आप नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। और तब तक के लिए चलते हैं दोस्तों, बाय बाय।